हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का कल सामाजिक विज्ञान का पेपर है। तो फ्रेंड्स, बोर्ड के द्वारा जो सामाजिक विज्ञान के पेपर वायरल किया गया है, इस पेपर को आप ज़रूर से हल करके फ्रेंड्स जाएं। फ्रेंड्स, इसमें से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में मैक्सिमम सवाल आएंगे, तो फ्रेंड्स आप इसको एक दो बार हल करके ज़रूर जाएं। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको मानचित्र वाले जितने भी सवाल है आपको इस पे हल करके भी बताएंगे कि आप मानचित्र वाले सवाल को आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में कैसे हल करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका जो सामाजिक विज्ञान के पेपर है सत्तर नंबर का पूर्णांक है, जो आपको समय मिलेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा। फ्रेंड्स देखिए, आपको सामान्य निर्देश के बारे में आप सभी को पता होगा। चलिए सीधे आपको प्रश्न हल करके बताते हैं और मानचित्र वाले सवाल भी हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके कुछ ये निर्देश आप पढ़ लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से आपका खंड अ है जिसमें बीस अंक है और बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। आपका पहला सवाल है कि निम्न में से कौन अठारह सौ पंद्रह की वियना संधि से संबंधित है? ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन है बिस्मार्क, दूसरा नेपोलियन, ड्यूक मेटरनिख, जूसेपी मेत्सिनी। तो फ्रेंड्स देखिए, पहला का आपका सही जवाब है नेपोलियन। ठीक है, तो नेपोलियन जो है अठारह सौ पंद्रह की वियना संधि से संबंधित है। इस प्रश्न का सही जवाब ब होगा। ठीक है, आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल है, सत्ता की साझेदारी के बेल्जियम मॉडल का मुख्य महत्व क्या है? ऑप्शन ध्यान से पढ़िए फ्रेंड्स। सभी जातीय समूहों से उनकी आबादी के अनुसार शक्ति साझा की गई, सभी जाति समूहों से उनकी आबादी के अनुसार शक्ति साझा नहीं की गई, संप्रदायों को समान प्रतिनिधित्व दिया गया, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपका सत्ता की साझेदारी में जो बेल्जियम मॉडल का मुख्य महत्व है वह संप्रदायों के समान प्रतिनिधित्व दिया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका सौ होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तीसरा सवाल आपका है कि उन्नीस सौ अट्ठाईस से उन्नीस सौ चौंतीस के बीच भारत में गेहूं की कीमत पचास प्रतिशत तक क्यों गिर गई? ऑप्शन है बाढ़ के कारण, सूखे के कारण, महामंदी के कारण या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड देखिए, आपका जो उन्नीस सौ अट्ठाईस से उन्नीस सौ चौंतीस के बीच भारत में गेहूं की जो कीमत पचास प्रतिशत आपके गिर गया था, उसका मुख्य कारण महामंदी था। तो इसका सही जवाब आपका क्या होगा? सवाल आपका सवाल सही होगा। ठीक है, तो तीसरा का कौन सा सही होगा? महामंदी। ठीक है, महामंदी के कारण गेहूं की कीमत में कितनी प्रतिशत कमी आई थी? प्रति पचास प्रतिशत की कमी आई थी। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल यहाँ पे चौथा नंबर देखिए फ्रेंड्स आप, ब्रेटन वुड्स नामक संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? ऑप्शन है अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए, ब्रेटन वुड्स नामक जो संस्थान है आपका अमेरिका में स्थित है, तो इसका सही जवाब होगा अ, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा आपका? अमेरिका, ठीक है। आपका पांचवा नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में कौन सा लक्षण संघीय सरकार से संबंधित नहीं है? देखिए ऑप्शन है कठोर संविधान, शक्तियों का केंद्रीकरण, संघ एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन, सर्वोच्च न्यायालय। देखिए फ्रेंड्स, संघीय सरकार जो है वह कठोर संविधान नहीं है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा आपका? कठोर संविधान, ठीक है। यहाँ पूछा है संघीय सरकार से संबंधित नहीं है तो कठोर संविधान। इसके अलावा संघीय सरकार के जो लक्षण है शक्तियों का केंद्रीकरण भी है, संघ एवं राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन भी है और सर्वोच्च न्यायालय भी है, ठीक है। अगला नंबर छठवां नंबर का सवाल है कि निम्नलिखित में से सामाजिक विभाजन का क्या कारण है? ऑप्शन धर्म, भाषा, अ और ब दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फिर देखिए सामाजिक विभाजन का जो मुख्य कारण है, कारण है धर्म और भाषा है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? स ऑप्शन वाला सही होगा, ठीक है। छठवां नंबर का आपके सामने सातवां नंबर का सवाल है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यदि हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो उसका अर्थ होता है, ऑप्शन है समाज में स्त्री और पुरुष, पुरुष की असमान भूमिका, स्त्री और पुरुष के मध्य जैविक भिन्नता, अगला है बालक और बालिकाओं की संख्या में असमानता या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए आपका जो लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो उसका मेन अर्थ क्या होता है कि समाज में स्त्री और पुरुष, पुरुष की असमान भूमिका है, ठीक है। तो इसका सही जवाब अ होगा, ठीक है। आपका अगला नंबर का सवाल है कि राष्ट्रवाद का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ था, ठीक है। राष्ट्रवाद का उदय कहाँ से हुआ फ्रेंड्स? ऑप्शन है जर्मनी से, फ्रांस से, इटली से या ब्रिटेन से। तो फ्रेंड्स राष्ट्रवाद का जो उदय हुआ है आपका फ्रांस से हुआ, तो इसका सही जवाब आपका ब होगा, ठीक है फ्रेंड्स। इन प्रश्नों को आप याद करके जाइएगा फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में यहीं से सब सवाल आने वाले हैं, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका नौवां नंबर का सवाल है, ड्यूक मैटरनिख ने हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन किसको माना है? ऑप्शन है Rousseau, Victor Emmanuel, Calvin, Giuseppe Mazzini. तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ड्यूक मैटरनिख ने हमारी सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक जो फ्रेंड्स दुश्मन है माना है, आपको देखिए फ्रेंड्स ज्यूसेपी मैत्सिनी को माना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए इसका सही जवाब होगा द, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स ज्यूसेपी मैत्सिनी, ठीक है, इसका सही जवाब। आपका अगला नंबर का सवाल है दसवां नंबर का, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी है क्योंकि यह नागरिकों में समानता को बढ़ावा देती है, व्यक्तियों की गरिमा को बढ़ावा देती है, अ एवं ब दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य व्यवस्थाओं से अच्छी है क्योंकि देखिए नागरिकों में समानता का बढ़ावा देती है, इसके अलावा व्यक्ति की गरिमा को भी बढ़ावा देता है। तो इसका सही जवाब स होगा और ब दोनों, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, आपका ये आप सामने नौवां नंबर का सवाल है, मृदा किस प्रकार की प्राकृतिक संसाधन, नवीकरण योग्य संसाधन, अनवीकरण योग्य संसाधन, जैव संसाधन, संभावित संसाधन। देखिए फ्रेंड्स, जो मृदा है वह आपका एक जैव संसाधन है, तो इसका सही जवाब स होगा, ठीक है। तो ग्यारहवां का स हो गया। आपके सामने ये बारह नंबर का है, निम्नलिखित में से पंजाब में भूमि संकुचन के मुख्य कारण क्या है? ठीक है, गहन खेती, अधिक सिंचाई, वनोन्मूलन या अति पशुचारण। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए इसका तब सही जवाब होगा बी, अधिक सिंचाई। ठीक है, तो भूमि संकुचन का मुख्य कारण क्या है फ्रेंड्स? अधिक सिंचाई है। ठीक है, आपके सामने ये तेरह नंबर का सवाल है, भारत के किस राज्य की शिशु मृत्यु दर निम्नतम है? केरल, बिहार, पंजाब, हरियाणा। देखिए फ्रेंड्स, जो राज्य की शिशु मृत्यु दर निम्नतम है फ्रेंड्स वो केरल राज्य की है, इसका सही जवाब अ होगा। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब अ वाला होगा, केरल। आपके सामने चौदह नंबर का है, सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र को किस आधार पर वर्गीकृत किया जाता है? रोजगार की परिस्थितियां, आर्थिक क्रिया की प्रकृति, उद्यम का स्वामित्व या किसी उद्यम में काम कर रहे श्रमिकों की संख्या। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र की जो वर्गीकरण है फ्रेंड्स आपका उद्यम का स्वामित्व के आधार पर किया गया है, तो इसका सही जवाब होगा स। ठीक है, तो चौदह नंबर का हो गया सही जवाब स। अब देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने पंद्रह नंबर का सवाल है कि भूक्षरण से क्या तात्पर्य है। ठीक है, भूमि का अनुपजाऊ होना, भूमि का दलदली होना, भूमि का उपजाऊ होना या भूमि का योजनाबद्ध उपयोग। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पे जो भूक्षरण है फ्रेंड्स, देखिए भूक्षरण जो है ये भूमि का अनुपजाऊ होना, तो इसका सही जवाब होगा अ। ठीक है, तो भूक्षरण का आपका सही जवाब होगा अ वाला। सोलहवां है, गोंडवाना कोयला का जमाव किस क्षेत्र में नहीं पाया जाता है? ठीक है, दामोदर घाटी, सोन घाटी, महानदी घाटी या चंबल घाटी। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ गोंडवाना कोयला जो है आपका चंबल घाटी में नहीं पाया जाता है। ठीक है, आपका सत्रह नंबर का सवाल देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य कौन सा है? ठीक है, ऑप्शन उपज का ज़्यादा समर्थ मूल्य, दूसरा है वह अपने बच्चों को विदेश में बसा सके, अधिक मजदूरी या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए भूमिहीन ग्रामीण मजदूरों के लिए सबसे अधिक उपयुक्त विकास का लक्ष्य जो है फ्रेंड्स अधिक मजदूरी है, तो इसका सही जवाब होगा स वाला। ठीक है, तो सत्रह का आपका सही जवाब स।
आपके सामने 18 नंबर का है कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार और उद्योगों का लक्षण नहीं है। ऑप्शन है सरकार विदेशी व्यापार को नियमित करने के लिए व्यापार और उद्योगों का प्रयोग कर सकती है। सरकार यह निर्णय ले सकती है कि देश में किस प्रकार की वस्तुएं कितनी मात्रा में आयोजित होनी चाहिए। विश्व व्यापार संगठन व्यापार और उद्योगों को बढ़ावा देता है। अधिकतर देश व्यापार और उद्योगों का उपयोग प्रयोग अपने घरेलू उपयोग उद्योगों की सुरक्षा के लिए करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, तो इसका सही जवाब आपका होगा विश्व व्यापार संगठन व्यापार और उद्योगों को बढ़ावा देता है, तो सवाल सही होगा। अगले को देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, ऑप्शन है कोयला, भूतापीय ऊर्जा, अ एवं ब दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही देखिए, जो परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है फ्रेंड्स, तो वो भूतापीय ऊर्जा है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, इसके अलावा आप याद रखिएगा कि जो आपका सौर ऊर्जा हो गया ये परंपरागत ऊर्जा का स्रोत नहीं है, जबकि कोयला परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। देखिए ठीक है, बीसवां नंबर का, वैश्वीकरण का बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने निवेश पर क्या प्रभाव पड़ा। तो ऑप्शन है बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश में वृद्धि हुई। अगला है बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा भारत के विदेश व्यापार के अधिकांश भाग पर नियंत्रण। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आगमन से लोगों की अधिक स्थिति सुदृढ़ हुई या उपयुक्त सभी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ इसका सही जवाब होगा उपयुक्त सभी। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे। ठीक है, खंड ब है जो आपका 50 अंक का है। ठीक है, देखिए वर्णनात्मक वन उत्तर आपको जो देना है 80 शब्दों में देना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इन प्रश्नों को आपको बता देते हैं, इन प्रश्नों को आप बोर्ड के एग्जाम में इन सभी प्रश्नों को देख के जाइएगा ज़रूर, यही प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। ठीक है, इसके बाद आपको मानचित्र वाले जितने भी सवाल है उसको हल करके मानचित्र भर के दिखाएंगे। देखिए पहला आपका है कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद होने वाली महामंदी के कारणों की समीक्षा कीजिए। देखिए आपका ये 4 नंबर का है, इस सवाल को महामंदी वाले सवाल को आप जरूर पढ़ के जाइएगा। अथवा में 1928 से 1934 के मध्य होने वाले महामंदी का भारतीय अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव की समीक्षा कीजिए। तो आपका चौथा 4 नंबर का ये है। अगला है सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र की आत्मा है, इस कथन की विशेषता आपको लिखना है, ये भी 4 नंबर का है। अथवा में जाति में राजनीतिक एवं राजनीतिक में जाति की भूमिका की विवेचना कीजिए, इस पे आपको पढ़ जा पढ़ के जाना है, 4 नंबर का है। आर्थिक विकास के लिए ऊर्जा का आधारभूत आवश्यकता है, इस कथन के परिप्रेक्ष्य में ऊर्जा संरक्षण हेतु अपनाए जाने वाले उपायों पर अपना मत स्पष्ट कीजिए, 4 नंबर का यह भी प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा। अगला है परिवहन तथा संचार के साधन किसी भी देश की जीवन रेखा तथा अर्थव्यवस्था क्यों कहे जाते हैं, तर्क सहित उत्तर दीजिए, ये भी 4 नंबर का आपके एग्जाम में आने वाला है। अगला है बहुराष्ट्रीय कंपनियां अपने उत्पादन की उत्पादन लागत कम बनाए रखने के लिए किस प्रकार का प्रबंध करती है, विवेचना कीजिए, 4 नंबर का।
अच्छे बाजार के प्रमुख लक्षणों की संक्षेप में विवेचना कीजिए, ये भी आपका चार नंबर का फ्रेंड्स पूछेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को देख सभी बताते हैं आपको, ठीक है। देखिए अब आपका अगला है उत्तर लगभग दो डेढ़ सौ शब्दों में आपको देना है। देखिए क्या है, महात्मा गांधी द्वारा चलाए जाने वाले असहयोग आंदोलन के क्या कारण थे, इसे उन्होंने क्यों स्थगित कर दिया था। ये देखिए चार प्लस दो यानी छः नंबर का आपका ये प्रश्न रहेगा। इस प्रश्न को आप जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। महात्मा गांधी से संबंधित अब प्रश्न जरूर बोर्ड के एग्जाम में देखने को मिलेगा। देखिए सत्याग्रह का क्या अर्थ है, सत्याग्रह पर महात्मा गांधी के क्या विचार थे, यह भी आपका छह नंबर का रहेगा, ठीक है। देखिए छठवां नंबर का है, लोकतांत्रिक सुधार का क्या अर्थ है, इसके लिए उठाए जा सकने वाले किन्हीं चार कदमों का उल्लेख कीजिए। छह नंबर का प्रश्न पूछेगा फ्रेंड्स। देखिए फिर इसके अलावा आप इस प्रश्न को पढ़ सकते हैं कि वैध शासन का क्या अर्थ है, लोकतंत्र किस प्रकार उत्तरदायी, जिम्मेदार एवं वैध सरकार का गठन करता है, ये भी छह नंबर का रहेगा आपका। आपका अगला है वैश्वीकरण का क्या अर्थ है, वैश्वीकरण का कृषि पर पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन कीजिए। छह, यह कितना नंबर, छह नंबर का रहेगा, ठीक है। अगला है भारत में पाए जाने वाले मोटे अनाजों का उल्लेख करते हुए इन अनाजों की पैदावार के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए, छह नंबर का रहेगा। अगला है फ्रेंड्स कि असंगठित क्षेत्र के श्रमिक समायो-, सामाजिक भेदभाव के भी शिकार हैं, क्या क्या आप इस कथन से सहमत हैं, ये भी छह नंबर का रहेगा, ठीक है। मानव विकास सूचकांक क्या है, मानव विकास नापने वाले मूलभूत अवयवों का, ये भी छह नंबर का। इन प्रश्नों को फ्रेंड्स आप पढ़ के बोर्ड के एग्जाम में जरूर जाइएगा फ्रेंड्स। अब चलिए अब देखा बताते हैं आपको मानचित्र वाले सवाल कैसे आप हल करेंगे, उसका आंसर भी आपको मानचित्र पे भर के बताएंगे कि आप बोर्ड के एग्जाम में कैसे हल करना है। देखिए नाइन का कह निम्नलिखित स्थानों को भारत के रेखांकित मानचित्र डॉट चिन्हों द्वारा नाम सहित दर्शाना है। यह देखिए यहाँ पे आपको एक बटा दो, एक बटा दो अंक निर्धारित किया गया है, यानी कि एक प्रश्न पे आपको एक नंबर मिलेगा, ठीक है। देखिए क वाला है वह, देखिए आपको इन प्रश्नों का मानचित्र पे अच्छे से भर के साफ सुथरा दिखाएंगे फ्रेंड्स, तो आप बस देखते रहिए प्रश्न। देखिए वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो देखिए ये कहाँ पे हुआ था फ्रेंड्स, तो आपको पता होगा कि कहाँ पे हुआ था, ये अमृतसर पंजाब में हुआ था। देखिए क्या है आपका अमृतसर पंजाब, ठीक है, इस तरह लिख लिया अमृतसर पंजाब। इसको उत्तर पुस्तिका फ्रेंड्स लिख लीजिएगा, फिर इसको मानचित्र पे आपको देखिए बताते हैं। देखिए नाइन का क है ना, क का देखिए नाइन का क है, यहाँ पे है पंजाब है। अब देखिए यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ये आपका क्या है, पंजाब है। यहाँ पे आप इस प्रकार से डॉट दीजिएगा और डॉट इस तरह निकाल के मतलब इस तरह खींचिएगा। अब लिखिए नाइन का क कौन सा है, क है, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पे क्या करेंगे, लिखेंगे नाइन क, पर नाइन का क लिखेंगे।
और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे आप, यहाँ पे लिख लीजिए क्या है, अमृतसर है तो अमृतसर लिख लीजिएगा। फ्रेंड्स यदि अमृतसर लिख लेते हैं एग्जामिनर का दिमाग एकदम इसी पे जाएगा और आपको पूरे अच्छे नंबर, एक नंबर भी नहीं कटेगा आपका, और आपको पूरे के पूरे नंबर आपका मिलेगा, ठीक है, आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए आपका ख वाला है जो देखिए यहाँ पे, वह स्थान जहाँ से गांधी जी ने नमक बनाना प्रारंभ किया। देखिए फ्रेंड्स इसका क्या है कि डांडी से, यानी कि गांधी जी ने नमक बनाना कहाँ से प्रारंभ किया था, डांडी से किया था। और ये डांडी है कहाँ पे आपका, तो फ्रेंड्स ये आपका गुजरात में है, ठीक है, कहाँ पे है, गुजरात, ठीक है, देख लीजिए इस तरह गुजरात। अब ये डांडी अब गुजरात है, तो देखिए अब यहाँ मानचित्र में आइए दिखाते हैं आपको। देखिए फ्रेंड्स जो ये क्षेत्र आपका है ये है आपका गुजरात, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए डॉट द्वारा दिखाते हैं, यहाँ डॉट दीजिए और यहाँ से एक चिन्ह चिन्ह खींचते हुए दिखाइए, देखिए कौन सा है, नाइन का ख है ना, यहाँ पे लिखिए नाइन, ठीक है, और यहाँ पे आप लिखेंगे ख। फिर लिखने के बाद देखिए डांडी है तो आप यहाँ पर डांडी लिख दीजिएगा, ठीक है, मानचित्र पे डांडी लिख दीजिएगा, ठीक है, तो आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे। जिस प्रकार बता रहे हैं फ्रेंड्स इसी प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में हल कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने ग का है, वह स्थान जहाँ नील की खेती करने वाले किसानों ने आंदोलन किया। तो देखिए फ्रेंड्स कहाँ से किया था, तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ये आपका आंदोलन जरूर यहाँ पे लिखिएगा फ्रेंड्स, ठीक है, भूलिएगा मत, ठीक है। तो आप लिखिए यहाँ पे अहमदाबाद, ठीक है, क्या लिखे, नहीं सॉरी दोस्तों नादिया जिला, ठीक है, नादिया जिला, ठीक, यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, नादिया जिला जो है आपका पश्चिम बंगाल में, ठीक है, लिखिए इधर देख पश्चिम बंगाल, ठीक। अब देखिए इसको मानचित्र पे आप कैसे दिखाएंगे, देखिए कहाँ पे है फ्रेंड्स, ये है नाइन का ग है ना, देखिए नाइन का ग है, आपको दिखाना है मानचित्र पे। चलिए देखिए अब पश्चिम बंगाल है कहाँ पे, तो देखिए फ्रेंड्स ये वाला जो क्षेत्र है आपका पश्चिम बंगाल है। देखिए अब इसको इस तरह खींच के यहाँ पे लिखिए नाइन का कौन सा है, ग वाला है, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे ग लिखिएगा और यहाँ पे लिख दीजिए नादिया जिला, ठीक है, या पश्चिम बंगाल भी लिख सकते हैं, नादिया जिला लिखिएगा या डायरेक्ट पश्चिम बंगाल लिख दीजिएगा, ठीक है, नादिया जिला हो गया, देखिए पश्चिम बंगाल पूरा लिखिएगा फ्रेंड, देखिए इस तरह, जिससे इस तरह लिखेंगे फ्रेंड्स तो आपको पूरा नंबर मिलेगा, ठीक है, हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका अगला वाला है, यहाँ पे देखिए देखिए घ घ ना, वह स्थान जहाँ सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया। तो देखिए कहाँ से किया था फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये सब आपको याद होना चाहिए। देखिए अहमदाबाद, कहाँ से फ्रेंड्स, अहमदाबाद से प्रारंभ किया था, ठीक है। श्रमिकों ने सत्याग्रह कहाँ से किया था, तो अहमदाबाद, और अहमदाबाद आपका गुजरात में है। देखिए अब इसको मानचित्र पर आप कैसे दिखाएंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए लिखिए, देखिए गुजरात यहाँ पे है, तो यहाँ से आप देखिए इस तरह यहाँ डॉट दीजिएगा और इस चिन्ह खींचते हुए लिखिएगा। देखिए नाइन का कौन सा है, घ है ना, इस तरह नाइन लिखिए, फिर यहाँ पे घ बनाइए और यहाँ पे नीचे लिख दीजिएगा गुज अहमदाबाद। देखिए क्या है फ्रेंड्स, देखिए अहमदाबाद, इस तरह अहमदाबाद लिखिए।
ठीक, इस तरह साफ सुथरा एकदम लिखिएगा फ्रेंड्स। देखिए अब यहाँ पे, अब देखिए आपका है कि वह स्थान जहाँ दिसंबर 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये अधिवेशन देख लीजिए, ये कांग्रेस से संबंधित जो प्रश्न है फ्रेंड्स, आप इसको हल करके जाइएगा, ठीक है। तो कहाँ पे हुआ था? नागपुर, ठीक है। नागपुर है कहाँ पे? महाराष्ट्र में है, ठीक है। इस तरह महाराष्ट्र लिख लीजिए। और देखिए इसको आप दिखाएंगे कैसे, देखिए ये वाला क्षेत्र जो है महाराष्ट्र है। अब यहाँ से आप यहाँ पे खींचिए और देखिए फ्रेंड्स डॉट, अब यहाँ पे नाइन का है ना, नाइन लिखिए, नाइन लिख दिया आप। अब यहाँ अंगिया बनाइए, ठीक है, देखिए बना लिए। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या नागपुर है, तो यहाँ पे लिख लीजिए नागपुर या महाराष्ट्र लिख दीजिएगा, ठीक है। नागपुर लिख सकते हैं या महाराष्ट्र लिख दीजिएगा, आपको पूरे का पूरे नंबर यहाँ पे मिलेगा। और इसी तरह साफ सुथरा बोर्ड के एग्जाम में फ्रेंड्स आप भरिएगा, ठीक है, आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक। चलिए देखिए आपका अगला वाला है मानचित्र कार्य वाला, नाइन का ख है, ठीक। आपको मानचित्र नाइन का ख, इसका भी आपको क्या मिलेगा, एक नंबर पूरा मिलेगा, ठीक है, एक नंबर का पूरा प्रश्न है आपका। अब देखिए यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स आपका कि पश्चिम बंगाल का एक उद्यान, आपको इस आयत बना के इस तरह जो बनाया उसी प्रकार भरना है, चिन्ह द्वारा भरना है। देखिए आप इसको लिखना कैसे, अब पश्चिम बंगाल है ना, देखिए फ्रेंड्स का एक उद्यान, तो आप यहाँ पे लिख लीजिए पश्चिम बंगाल का जो एक उद्यान कौन सा है। तो पहले देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप यहाँ पे स्पष्ट रूप से लिखिएगा, ठीक है, आप उत्तर आप लिखिएगा। देखिए यहाँ पे पश्चिम बंगाल के उद्यान का नाम लिखते हैं, यहाँ पे गोरुमार, ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान, इस तरह लिखिए फ्रेंड्स, जैसे बता रहे फ्रेंड्स उसी तरह लिखिए आप, गोरुमार राष्ट्रीय उद्यान, ठीक, इस प्रकार लिख लिए। अब देखिए फ्रेंड्स पश्चिम बंगाल है ना, अब देखिए देखिए यहाँ पे आप मानचित्र पे आ जाइए। देखिए फ्रेंड्स ये बांग्लादेश ही है, आप जो है आपका ये वाला भाग ये है आपका पश्चिम बंगाल, इस तरह खींचिए, यहाँ पे लिखिए नाइन, कौन सा है, ख वाला है, और ख का कौन सा है, पहला है। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स जो ये आप लिखा है गोरुमार, ठीक है, यहाँ पे नाम लिख दीजिएगा जिससे आपको स्पष्ट रूप से एग्जामिनर अच्छा नंबर दे। गोरुमुख राष्ट्रीय, राष्ट्रीय हो गया, यहाँ पे लिखेंगे उद्यान, ठीक है। देखिए इस प्रकार से लिखना है बोर्ड के एग्जाम में फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका नर्मदा नदी पर बना बांध इस चिन्ह द्वारा दिखाना है फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए नर्मदा नदी, अब इस पे आपको बांध एक याद होना चाहिए, ठीक है। अब वो बांध कौन सा बताते हैं आपको, तो देखिए यहाँ पे सरदार सरोवर बांध या नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध, और ये सरदार सरोवर बांध कहाँ पे है फ्रेंड्स आपका, तो ये आपका देखिए फ्रेंड्स आपका है ये गुजरात, कहाँ पे है, गुजरात में, ठीक है। सरदार सरोवर बांध कहाँ पे है और इसको इस चिन्ह द्वारा दिखाना है आपको। चलिए मानचित्र पे दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स अभी आपको बताया है ना, और ये आयत है ना, देखिए आप इसको इस प्रकार बना लीजिएगा, इसलिए कि प्रश्न में दिया इसी प्रकार से आपको दिखाना है। देखिए यहाँ पे देख लीजिए आप, देखिए नाइन का हो गया ना। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका सरदार सरोवर जो गुजरात में, इसको चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो आप देखिए ये गुजरात है, आप इसको इस प्रकार से पूरा बनाइए, ठीक है, साफ सुथरा। और देखिए इसको लिखिए ऐसे करके, देखिए नाइन का कौन सा आपका नाइन बनाइए, इस तरह लिखिए। और ये आपका ख है, और ख में कौन सा है आपका सेकंड वाला है। अब यहाँ पे लिख लीजिए सरदार, पूरा देखिए स्पष्ट रूप से जैसे लिख रहे हैं फ्रेंड्स उसी तरह आप लिखिएगा, ठीक है। यहाँ पे इसी प्रकार से लिखना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपका सरदार है ना, सरदार सरोवर बांध, ठीक है। देखिए सरदार सरोवर बांध, ठीक है, इस प्रकार से स्पष्ट रूप से भर लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे महानदी को दिखाना है, चिन्ह द्वारा दिखाना है कि महानदी, देखिए ये जो चिन्ह दिया इसी चिन्ह द्वारा आपको महानदी को दिखाना है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसको आप मानचित्र पर कैसे दिखाएंगे, देखिए चलिए आप दिखाते हैं महानदी को। अब देखिए मानचित्र महान कहाँ पे है महानदी, तो ये आपका उड़ीसा से। देखिए फ्रेंड्स ये आपका कहाँ से निकलता है, इस चिन्ह द्वारा दिखाना उड़ीसा। तो देखिए फ्रेंड्स ये वाला भाग उड़ीसा, आप इस प्रकार से चिन्ह खींचिए और खींचने के बाद इसको आप दिखा दीजिए। देखिए ऐसे लिखिए, नाइन का नाइन लिखिए, नाइन का ख, और ख के चौथा नंबर चौथा है, तीसरा है, और तीसरा का ये है महानदी लिख देंगे नाम अदम, ठीक है। ये हो गया आपका। देखिए फ्रेंड्स जैसे बता रहे हैं, देखिए अब अगला नंबर का कि झारखंड का एक कोयला क्षेत्र डेल्टा चिन्ह द्वारा दिखाना है। अब देखिए झारखंड में कौन सा है आपका झरिया है, आपको याद होगा कि झारखंड में कोयला क्षेत्र कौन सा है, झरिया है। अब देखिए इसको मानचित्र पे दिखाना है और डेल्टा। और देखिए फ्रेंड्स आपका झारखंड है कहाँ पे, यहाँ पे देखेंगे तो ये वाला जो क्षेत्र है आपका झारखंड, यहाँ पर डेल्टा बनाइए और इसको इस चिन्ह द्वारा इस तरह खींच के नाइन लिखिएगा। नाइन का कौन सा है, ख वाला है, तो यहाँ पे ख लिखिएगा। ख लिखने के बाद आपका कौन सा है, चौथा नंबर का है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स झरिया लिख दीजिएगा, ठीक है। क्या लिखेंगे आप, झरिया, इस तरह लिख दीजिएगा स्पष्ट रूप से, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स ये तो आप डेल्टा बना के लिख लिए, ये चिन्ह बना लिए। अब देखिए फ्रेंड्स आपको ये लिखने के बाद स्पष्ट रूप से पूरे के पूरे नंबर मिलेगा, एक नंबर भी नहीं कटेगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए अगला है आपका कि भारत के पूर्वी तट पर स्थित एक पत्तन को आयत चिन्ह द्वारा दिखाना। देखिए ये आयत है ना, पूर्वी तट पर एक आपको आयत चिन्ह द्वारा दिखाना है। अब देखिए अब इसको कैसे दिखाएंगे मानचित्र पे। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए पूर्वी तट पे है, तो यहाँ पे बता देते हैं कौन सा है हल्दिया। पूर्वी तट पे कौन सा है आपका एक पत्तन हल्दिया, कौन सा देखिए हल्दिया, इसको याद रखिएगा फ्रेंड्स। देखिए अब यहाँ पे देखिए आपका हल्दिया है, हल्दिया कहाँ, पश्चिम बंगाल। देखिए ये आपका है, तो यहाँ से आप इस तरह आप देखिए कौन सा चिन्ह बनाना था, देख लीजिए फ्रेंड्स आयत बनाना था, तो इस तरह आप आयत बनाइए इस तरह, ठीक है, पूर्वी तट पर। और देखिए इस तरह बनाते हुए आप इसको स्पष्ट रूप से इस तरह देखिए साफ सुथरा लिखिएगा। नाइन का कौन सा है, नाइन लिखिए, नाइन का आपका ख है, देखिए इस तरह ख बनाइए। ख का कौन सा, पांचवा नंबर का है। और यहाँ पे लिखिए देखिए हल्दिया, देखिए हल्दिया, ठीक है। इस प्रकार से आपको फ्रेंड्स देखिए आपको साफ सुथरा अदम मानचित्र आपको बोर्ड के एग्जाम में भरना है, ठीक है। यदि आप जिस प्रकार बताएं इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में मानचित्र को भरते हैं तो आपका एक नंबर भी नहीं कटेगा। और इसको इस वीडियो का आप एक दो बार जरूर देख लीजिएगा, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में स्पष्ट रूप से इस प्रश्न सवाल बनता है तो आप एग्जाम में कर सकते हैं, ठीक है।